जब भी हम लोग उत्तर प्रदेश की राजनीति की बात करते हैं तो आप लोग आजम खान के बारे में जरूर चर्चा सुनते होंगे। और आप सभी लोग जानते हैं कि akhilesh yadav का काफ़ी करीबी माना जाता है आजम खान को। और जिस समय आप देखिए कि उत्तर प्रदेश में हो या देश में हो, एक मोदी लहर चल रही थी। 2014 की लोकसभा की बात कर लीजिए या 2019 की लोकसभा की बात कर लीजिए, फिर भी आप देखेंगे आजम खान ने अपनी लोकसभा सीट बरकरार रखी थी। यानी कि आप देखिए बड़े-बड़े धुरंधर मोदी लहर के आगे चुनाव हार चुके थे, लेकिन उस समय भी आप देखेंगे कि आजम खान अपना चुनाव निकाल ले गए थे। आप देखिए कि 2019 के लोकसभा चुनाव में डिंपल यादव, akhilesh yadav की बीवी चुनाव हार गई थी। उस समय भी आप देखिए कि आजम खान ने, और एक तरह से आप देखिए आजम खान का अपने क्षेत्र पर काफ़ी प्रभाव है। और इस इस बार भी आप देखिए आजमगढ़ से आप देखिए कि 10 में 10 ही सीटें बीजेपी को हारना पड़ा और अखिलेश यानी कि samajwadi party को उन सभी सीटों पर जीत मिली हुई है। और इस बार भी आपने देखा होगा कि इन्होंने जेल में बंद हैं, इन्होंने चुनाव लड़ा विधानसभा का, वो चुनाव जीता भी, इनके बेटे ने भी चुनाव लड़ा, वो भी चुनाव जीता। तो आज हम लोग एक आजम खान के बारे में सामान्य जानकारी देख लेते हैं कि आखिर इनका बैकग्राउंड क्या है और ये किन कारणों से आप देखिए जेल में बंद हैं, और भी इनके कई बयान जो विवादों के रूप ले लेता है, तो उन विवादों पर भी बात करेंगे। इनकी राजनीतिक यात्रा क्या रही है, राजनीतिक सफर क्या रहा है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे। और वैसे भी आप सभी जानते हैं कि उत्तर प्रदेश की राजनीति काफ़ी गरमाई रहती है। इसलिए गरमाई रहती है कि अगर आप देखें विधानसभा, विधान परिषद, लोकसभा, राज्यसभा, सभी राज्यों में सबसे ज़्यादा सीटें उत्तर प्रदेश में ही है। और इसीलिए तो कहा जाता है कि जो दिल्ली की गद्दी होती है ना, इसका रास्ता लखनऊ से होकर जाता है। समझ रहे हैं, जिसने उत्तर प्रदेश में कब्जा कर लिया एक तरह से, उसने अपनी जमीन बना ली राजनीति में, तो उसे दिल्ली की गद्दी मिलना आसान हो जाता है। और इसीलिए अभी भी देखिए हमारे जो वर्तमान प्रधानमंत्री जी हैं मोदी साहब, ये आप जानते हैं कि बनारस से चुनकर आते हैं। उनका लोकसभा जो क्षेत्र है, संसदीय क्षेत्र, वो बनारस है। और अधिकतर अभी तक जो भी प्रधानमंत्री हुए हैं उन्हें अगर आप लोग देखें तो सबका संबंध अधिकतर का आप देखिए कि उत्तर प्रदेश से ही आ, आए हैं वो। और यहाँ देखिए उत्तर प्रदेश आपको दिखाई दे रहा होगा, लखनऊ इसकी राजधानी है। 24 जनवरी 1950 को उत्तर प्रदेश को राज्य बनाया गया था और इसीलिए आप देखते हैं कि 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश दिवस के रूप में मनाते हैं। इसकी सीमा आप देखें तो उत्तराखंड हो गया, उत्तराखंड उत्तराखंड याद रखिए आपका उत्तर प्रदेश से अलग ही करके बनाया गया है।
हिमाचल प्रदेश हो गया, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पटना, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है, ठीक है। यहाँ अगर आप देखें तो विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद भी है, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं, ठीक है। और आप देखिए 2019 का 2014 का जो भी लोकसभा चुनाव रहे हैं, इनमें बीजेपी को अच्छी खासी सीटें आपकी उत्तर प्रदेश से मिली हुई थी। तो स्क्रीन पर आपके सामने आजम_खान दिख रहे हैं आपको, ये है आजम_खान। कौन है? आजम_खान। अगर हम लोग आजम_खान के जन्म की बात करें तो 14 अगस्त 1948 को उत्तर प्रदेश के रामपुर में हुआ था। और आजम_खान के पिता की बात करें तो इनका मुमताज खान, इनके पिता का नाम, और आजम पिता का नाम मुमताज खान और आजम_खान की पत्नी का नाम ताजीन फातिमा है। और आजम_खान के दो बेटे हैं, एक तो आदिब खान और एक देखेंगे अब्दुल्ला खान, ठीक है। अगर हम लोग आजम_खान की शिक्षा की बात करें तो इनकी स्कूली शिक्षा रामपुर के बकर स्कूल से पूरी होती है। इसके बाद आजम_खान ने रामपुर के सुंदरलाल इंटर कॉलेज से स्नातक की पढ़ाई की हुई है। इसके अलावा आजम_खान ने 1974 में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से एलएलबी ऑनर्स की पढ़ाई हुई की हुई है, तो कानून की पढ़ाई भी की हुई है इन्होंने। अगर हम लोग राजनीतिक यात्रा की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि samajwadi party से जुड़े हुए हैं। आजम_खान ने अपनी राजनीति की शुरुआत 1974 में अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में पढ़ाई के दौरान की है। और अधिकतर नेताओं को आप देखिए वो छात्र जीवन से ही अपनी राजनीतिक यात्रा शुरू कर देते हैं। आजम_खान अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के छात्र संघ के महासचिव चुने गए और इसी बीच देश में आपातकाल लग गया और सरकार के विरोध के कारण आजम, आजम_खान को जेल भेज दिया गया। आप देखिए इंदिरा गांधी ने कितने अच्छे अच्छे काम किए थे, लेकिन 1975 से जो 77 का राष्ट्रीय आपातकाल रहा है उसे इतिहास का काला समय बोलते हैं आप लोग। तो उन्हीं कारण, उन्हीं राष्ट्रीय आपात के कारण आप देखिए इनकी इंदिरा गांधी की आलोचना होती रहती है। तो उस समय आजम_खान को भी जेल जाना पड़ा। और आप सभी जानते हैं कि राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान बड़े-बड़े नेताओं को जेल में डाल दिया गया था। उसके बाद आप देखिए कि जो आपके चुनाव हुए उसमें इंदिरा गांधी भी अपनी, अपनी सीट नहीं बचा पाई थी। कांग्रेस भी आप देखिए बहुत बुरी से अपने बुरी तरह से चुनाव हार गई थी। और फिर उसके बाद गैर कांग्रेसी सरकार का गठन होता है। जेल से छूटने के बाद आजम_खान ने विधानसभा चुनाव लड़ा, लेकिन संसाधनों की कमी के कारण आजम_खान को कांग्रेस के मंजूर अली खान के हाथों हार का सामना करना पड़ा। आजम_खान सान-, साल 1976 में जनता पार्टी में शामिल हो गए। इसके बाद वह लोक दल से जुड़े और फिर से जनता पार्टी में शामिल हो गए। और याद रखिए लोक दल आजकल आप लोग देखते हैं ना, इसमें पहले मुलायम सिंह भी यादव शामिल रहते थे।
राजनीतिक अस्थिरता के दौर में आजम खान ने कई पार्टियां बदली और आजम खान पहली बार जनता पार्टी की टिकट पर रामपुर से चुनाव जीतकर उत्तर प्रदेश विधानसभा पहुंचे। और विधायक अगर आपको बनना होता है, चुनाव लड़ना होता है, तो आपकी आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अब आप कहेंगे कि विधायक का चुनाव किस तरह से होता है, तो जो 18 साल के हो जाते हैं ना, आप देखते होंगे कि मतदाता सूची में आपका नाम जुड़ जाता है और आप वोट डालने जाते होंगे, ठीक है। अगले कार्य कार्यकाल में आजम खान ने जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा और विधायक बने। इसके बाद आजम खान ने वापस जनता पार्टी के टिकट पर विधानसभा चुनाव जीता। इसके बाद आजम खान ने साल उन्नीस सौ तिरानवे में samajwadi party के टिकट पर रामपुर से चुनाव लड़ा और वो जीत गए। तो उन्नीस सौ तिरानवे में पहली बार samajwadi party के चुनाव पर इन्होंने चुनाव लड़ा था। आजम खान पहली बार साल उन्नीस सौ नवासी में उत्तर प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री बने और साल उन्नीस सौ चौरानवे में आजम खान samajwadi party के ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी बने। इसके बाद आजम खान साल उन्नीस सौ छियानवे से साल दो हज़ार दो तक राज्यसभा के सांसद रहे और तेरह मई दो हज़ार दो से लेकर उनतीस अगस्त दो हज़ार तीन तक आजम खान उत्तर प्रदेश विधानसभा में विपक्ष के नेता भी रहे हैं। इसके बाद सितंबर दो हज़ार तीन से मई दो हज़ार सात तक samajwadi party की सरकार में आजम खान कैबिनेट मंत्री भी रहे। जब आप देखेंगे कि samajwadi party रही तो इन्हें कैबिनेट मंत्री भी बनाया गया। आजम खान ने साल दो हज़ार नौ में हुए लोकसभा चुनाव में अपनी ही पार्टी के उम्मीदवार जयाप्रदा के खिलाफ चुनाव लड़ा, लेकिन वह हार गए। इसके बाद उन्हें छह साल के लिए samajwadi party से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था। हालांकि साल दो हज़ार दस में आजम खान को वापस समाजवादी शामिल samajwadi party में शामिल कर लिया गया था। और साल दो हज़ार बारह में जब उत्तर प्रदेश में samajwadi party की सरकार बनी तो अखिलेश मुख्यमंत्री बने और आजम खान को कैबिनेट मंत्री बनाया गया। साल दो हज़ार तेरह में इलाहाबाद रेलवे स्टेशन पर मची भगदड़ के में चालीस लोग मारे गए तो आजम खान ने नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए अपना इस्तीफा दे दिया। और साल दो हज़ार सत्रह में विधानसभा चुनाव में आजम खान एक बार फिर से विधायक बने और इसके अलावा साल दो हज़ार उन्नीस में लोकसभा चुनाव भी इन्होंने जीता था और लोकसभा सांसद बने। और दो हज़ार बाईस में आपने देखा है कि उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुए तो इन्होंने रामपुर निर्वाचन क्षेत्र से ये विधायक बने हैं, फिर से निर्वाचित हो गए हैं, ठीक है। और अभी हाल ही में आपने देखा है कि इन्होंने लोकसभा सदस्य के से इस्तीफा दे दिया है, अब ये विधायक बने रहेंगे, ठीक है। और akhilesh yadav ने भी दे दिया है। तो आप लोगों को उत्तर प्रदेश में आप देखेंगे विपक्ष एक मजबूती से अपना पक्ष रखेगा, क्योंकि मजबूत, इतना मजबूत विपक्ष कभी नहीं रहा है उत्तर प्रदेश में। कानूनी मामले भी देख लीजिए, इन पर क्या कारण है कि इन्हें जेल की हवा खानी पड़ रही है। तो उनके खिलाफ भूमि अतिक्रमण और आपराधिक धमकी से संबंधित अस्सी कानूनी मामले दर्ज हैं।
और रामपुर के एसपी अजय पाल सिंह ने जम, जमीन हड़पने के एक मामले की जांच करते हुए पुष्टि की घरेलू सामान, आभूषण और घरेलू मवेशियों की लूट के बारे में शिकायतकर्ता के दावे सही थे और खान द्वारा स्थापित गैर सरकारी संगठन जोहर ट्रस्ट के खिलाफ जमीन हड़पने के कई मामले भी दर्ज हैं। जनवरी 2020 में रामपुर के स्थानीय प्रशासन ने छह किसानों को लगभग सत्रह बीघा जमीन सौंपी जाने के साथ ही सही मालिकों को कब्जे वाली भूमि की वापसी भी शुरू की। और जनवरी 2019 में उत्तर प्रदेश के एक स्थायी पुलिस स्टेशन में खान और उनकी पत्नी तजीन फातिमा और उनके बेटे अब्दुल्ला के जमर जन्म प्रमाण पत्र के संबंध में जालसाजी का मामला भी दर्ज किया गया था। हालांकि मार्च 2019 में इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने पुलिस द्वारा जांच पूरी होने तक उनकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी थी। जनवरी 2020 में अदालत ने मामले की सुनवाई के दौरान अब्दुल्ला और उनके माता-पिता को अदालत में पेश होने में विफल रहने के लिए फरार घोषित कर दिया था। इसके बाद प्रवर्तन निदेशालय फरवरी के पहले सप्ताह में से आजम की संपत्तियों को संलग्न करेगा और बीस छब्बीस फरवरी 2020 को उन्होंने अपनी पत्नी और बेटे के साथ अपने बेटे का फर्जी जन्म प्रमाण पत्र बनाने के लिए जेल भेज दिया गया था। और इसी में आप देखिए उनके बेटे को भी जेल की हवा खानी पड़ी। उन्हें पार्टी के नेता akhilesh yadav का पूरा समर्थन मिला है और जिन्होंने दावा किया कि मामले राजनीति से प्रेरित थे। अब विवादित विवादित बयान देख लीजिए। दादरी हत्याकांड के बाद आजम खान ने कहा था कि गौ भक्त आज के बाद किसी भी होटल में बीफ का दाम ना लिखने लिखने दें, ऐसा होने पर सभी फाइव स्टार होटल को बाबरी मस्जिद की तरह तोड़ दें। कारगिल युद्ध को लेकर आजम खान ने विवादित बयान देते हुए कहा था कि कारगिल पर फतेह दिलाने वाले सेना के जवान मुस्लिम थे। और आजम खान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर भी विवादित बयान देते हुए उन्हें कुत्ते के बच्चे के बड़े भाई कह दिया था। उस समय भी आप देखिए इनकी काफी आलोचना की गई थी। साल 2014 में लोकसभा चुनाव के दौरान आजम खान ने अमित शाह पर निशाना साधते हुए कहा था कि 302 का अपराधी गुंडा नंबर वन शाही यूपी में दहशत फैलाने आया है। तो इस समय भी आप देखिए इस तरह की, और आप देखिए कि हमारे देश की राजनीति में किसी भी तरह की बयानबाजी चलती रहती है। अभी 2022 का जो विधानसभा चुनाव हुआ है, विपक्ष चाहे सत्ता पक्ष दोनों की तरफ से आप देखिए नेताओं ने किस तरह से बयानबाजी की हुई है। बदायूं के एक कार्यक्रम में आजम खान ने विवादित बयान देते हुए कहा था कि गरीब घरों की महिलाएं यार के साथ नहीं जा सकती, लिहाजा ज्यादा बच्चे पैदा करते हैं। साल 2019 के लोकसभा चुनाव के दौरान भी आजम खान ने जयाप्रदा पर अपमानजनक टिप्पणी की थी, जिसको लेकर काफी विवाद भी हुआ था। तो ये कहानी है आजम खान की, और मुझे लगा कि एक सामान्य जानकारी इनके बारे में भी दे देनी चाहिए। और भी बताइए देश की राजनीति में या वैसे भी कोई चर्चित व्यक्ति हो जिसके बारे में आप जानने की इच्छा रखते हो, दिलचस्पी रखते हो, तो उसका नाम बताइएगा, उस खबर उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे। आप लोग फिलहाल एंजॉय करते रहिए, देश की राजनीति के मज़े लेते रहिए। और मुझे तो लगता है कि अब आप लोगों को कॉमेडी देखने की ज़रूरत ही नहीं है। देश की राजनीति को देखते रहिए, नेताओं के बयानबाजियों को सुनते रहिए, कोई भी नेता हो, आजम खान हो या और बाकी नेता हो, ठीक है।